क्या एलविश यादव को फटकार लगाना सलमान को पड़ा भारी गैंग्स्टर गोल्डी बरार सिर्फ फिर मिली सलमान को धम्ट नमस्कार दर्शकों आप देख रहे हैं सहारा समय का डिजिटल प्लेटफर्म मैं हूँ आपके साथ मोहीनी राना बिग बॉट्स ओटिटी सीजन टू इन दिनों काफी सुर्ख्यों में बना हुआ है सलमान खान हर वीकेंड का वार एपिसोड में किसी ना किसी घरवाले की क्लास लगाते नजरा जाते हैं इस बार उनके निसाने पर कोई और नहीं बलकि अलविश यादव आ गए वीकेंड का वार में सलमान खान ने अलविश को इतना लताड़ा कि वो रो पड़े यही नहीं अलविश की मा को भी शो पर बुलाया गया इन सबसे अलविश के फैंस काफी नाराज हैं लोग जमकर सलमान और शो के मेकर्स की क्लास लगा रहे हैं आईए आपको बताते हैं क्या थी पूरी कहानी दरसल अलविश ने अपने साथियों अभिशेक और मनीशा के साथ अप्मान जनक प्यावार किया था इसी मामबले को लेकर सलमान खान ने अलविश की क्लास लगाई थी Elvis ने बेबी का दुरूवे को लेकर कुछ काफी घराब शब्द और अप शब्दों का इस्तिमाल किया था सलमान ने इसकी वीडियो क्लिप भी गरवालों को दिखाई थी जिसमें मेकर्स ने Elvis द्वारा बोले गए कुछ शब्दों को भी परकर दिया था सलमान इसी पर भढ़के हुए थे और उन्होंने Elvis को सुना दिया आपको बता दे सलमान खान ने Elvis को फटकारते हुए पूछा कि वो अपने फैंस की फौज पर इतना घमंड क्यों करते हैं क्या वो उन्हें फॉलो करने के लिए पैसे देते हैं जिसके बाद Elvis ने जवाब दिया कि उनके फैंस उन्हें कुछ पैसे नहीं देते जिसके बाद सलमान खान ने कहा अगर वो अपनी कीमत 500 रुपे भी रखेंगे तब देखते हैं कि आपके कितने फैंस होंगे जिसके बाद सलमान ने कहा असली सेनब भारती सेनब है जो देश के लोगों की रक्षा करती है सलमान ने आगे कहा कि वो अपनी मात्रभाशा हर्यानवी को बदनाम ना करे जिसके बाद Elvis के फैंस ने लगातार सलमान को ट्रोल करना और हेट देना शुरू कर दिया है आपको बता दे हेट के बाद सलमान की इंस्टाग्राम फॉलोविंग 66.8 मिलियन से सीधे 63.7 मिलियन पर आगे लेकिन अब इस पूरे मामले में एक नया मोड आ गया है क्यूकि इसमें गोल्डी बरार की एंट्री होगी सलमान खान को लगातार धमकी दे रहा गोल्डी एलविस के सपोर्ट में है अब आपको बता दे गोल्डी ने ट्वीट के माध्यम से क्या लिखा गोल्डी ने लिखा जो लोग बिग बॉस के घर में एलविस भाई को तंग कर रहे है उनसे बदला लेने की जिम्मेदारी मेरी है इसके बाद बवाल हो गया है और सलमान खान के फैन सोचल मेडिया पर उनके बचाव के लिए भी सामने आ गये है बता दे कि इस ट्वीट के बाद गोल्डी बरार ने अपशब्दू का भी प्रयोग किया है हाला कि इस पोस्ट के बाद कुछ लोग गोल्डी के समर्थन में भी ट्वीट कर रहे है एक ने लिखा था लॉरेंस बिस्नोई भाई और गोल्डी बरार भाई कुछ वादा किया था आपने अलविश आर्मी भाईयों पोस्ट को लाइक और री ट्वीट करो इसके अलावा एक और ने लिखा एल्विस के साथ गलत हुआ गौर तलब है कि स्ट्वीट को लेकर किसी तरह का आधिकारिक जानकारी नहीं है कि ये गोल्डी बरार के द्वारा ही किया गया है इस गबर की अपडेट को देखने के लिए आप देखते रहें सहारा समय का डिजिटल प्लेटफर्म अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिलकुल न भूले और साथ ही कॉमेंट कर अपनी राय जरूर दे